हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नई वीडियो में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों BEML Limited की तरफ से। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है। आप सभी भारतीय इंडिया की किसी भी स्टेट से आते हैं तो यहाँ पे इस कंपनी में जो है आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए कोई भी जो है वो फीस का क्राइटेरिया नहीं रखा गया, आप बिना फीस के आवेदन कर सकते हैं। Junior Executive की पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए हैं। डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, सिलेक्शन प्रोसेस की, कौन कौन एलिजिबल है, क्या इंपॉर्टेंट डेट्स रहने वाली हैं, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। इससे पहले कि हम लोग वीडियो में आगे बढ़ें, उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली जितनी भी जॉब अपडेट हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको आपके फ़ोन में मिल जाए। और यहाँ पे दोस्तों अगर बात करें इस रिक्रूटमेंट की तो ये फिक्स्ड जो है वो कॉन्ट्रैक्ट पे रहेगी, यानी कि तीन साल का ये कॉन्ट्रैक्ट रहेगा। उसके बाद आपको जॉब छोड़ना भी पड़ सकता है। आगे कंटिन्यू करते हैं नहीं करते हैं, लेकिन तीन साल के लिए आपको जॉब मिलेगी और हर साल की सैलरी जो है वो अलग रहेगी। यहाँ पे दोस्तों बात करें वैकेंसीज़ की तो कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज़ है वो बताया नहीं गया है, लेकिन यहाँ पे जो है वैकेंसीज़ की डिटेल और क्वालिफिकेशन ज़रूर बताई गई है। सबसे पहली रिक्रूटमेंट है JE यानी कि Junior Executive फाइनेंस के लिए, जिसमें कि अगर आप सीए कर रखे हैं आपने तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। सीएमए वाले भी जो है वो इंटर सीएमए वाले अप्लाई कर सकते हैं। जीरो से लेकर दो साल तक का एक्सपीरियंस मांगा गया, यानी कि अगर आप फ्रेशर हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है आप तो भी अप्लाई कर सकते हैं। सताईस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है, आपकी एज अठारह से कम और सताईस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। JE एचआर के लिए भी रिक्रूटमेंट है। ग्रेजुएशन के साथ आपने एमबीए कर रखा है एचआर में तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। एमएसडब्ल्यू कर रखी है, सोशल वर्क में मास्टर्स है आपके पास तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। एमए कर रखी है सोशल वर्क में, एचआर में एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है आपके पास, डिप्लोमा है पर्सनल मैनेजमेंट का, इंडस्ट्रियल रिलेशन का दो साल का, तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों जो है अगर बात करें यहाँ पे रिलैक्सेशन की तो एस सी एस टी को ज़रूर दी जाएगी। पाँच जो है वो पर्सन की रिलैक्सेशन जो है वो एस सी एस टी को दे दी जाएगी। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है JE इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में भी रिक्रूटमेंट है, जिसमें कि एन आई टी डेवलपर की पोस्ट है। उसके अलावा जो है वो डेस्कटॉप सपोर्ट इंजीनियर्स की पोस्ट है और नेटवर्क सपोर्ट इंजीनियर की है, जिसमें अगर आपने फर्स्ट क्लास इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हैं, आप बी बी टेक कर रखी है, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ध्यान दीजिएगा फर्स्ट क्लास मांगा गया है, अगर आपके पास जो है वो सेकंड क्लास है तो यहाँ पे आप एलिजिबल नहीं अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल जो है माफ़ कीजिएगा पाँच परसेंट का जो रिलैक्सेशन है वो एस सी एस टी और पर्सन विद डिसेबिलिटी को मिल जाएगा। बाकी अगर आप जनरल से आते हैं, ओबीसी से आते हैं तो किसी भी तरह की रिलैक्सेशन आपको मार्क्स में नहीं दी जाएगी। तो फर्स्ट क्लास में पास हैं तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। एमसीए वाले कर सकते हैं, कंप्यूटर एप्लीकेशन वाले कर सकते हैं। अगर आपने जो है वो IT से कंप्यूटर जो है वो से संबंधित कोई डिग्री कर रखी है, बी बी टेक, तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। ज़ीरो से दो साल का एक्सपीरियंस, यानी कि फ्रेशर्स के साथ साथ अगर आपके पास एक्सपीरियंस है अप्लाई कर सकते हैं। एज का क्राइटेरिया सेम रहेगा। कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ये रहेगी तीन साल की, जैसा कि शुरुआत में बताया मैंने। पहले साल में आपको twenty one thousand five hundred rupees जो है वो हर मंथ मिलेगा। उसके अलावा सेकंड ईयर में twenty three thousand five hundred हो जाएगा और twenty five thousand five hundred जो है वो तीसरे साल में आपको मिलेगा। लोकेशन आपकी अक्रॉस इंडिया रह सकती है, इंडिया की किसी भी जगह पे आपकी लोकेशन जो है वो रह सकती है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होगा। बाकी क्या एग्जाम पैटर्न रहने वाला है वो नोटिफिकेशन में नहीं बताया गया है। उसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पे कि आपका जो एज, क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस है उसका जो डेट है वो क्या है। एक छः दो हज़ार इक्कीस तक आपकी क्वालिफिकेशन, आपका एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो, उसके अलावा एज का क्राइटेरिया कंप्लीट हो जाना चाहिए, तो एक छः दो हज़ार इक्कीस को ही जो है वो काउंट करा जाएगा। बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी जैसा कि पहले मिलती आई है। उसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पे Apply Online की, तो Apply Online के लिए आपको दो डेट्स याद रखनी है कि अठारह पाँच से आवेदन शुरू हो चुके हैं और एक जून तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उसके अलावा जब आप अप्लाई कर देंगे तो आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट की डिटेल दी गई है, इनकी फ़ोटोकॉपीज़ की भी ज़रूरत पड़ने वाली है, ये भी आपको अपलोड करनी पड़ेगी। उसके अलावा यहाँ पे उन्होंने एक ईमेल भी दे रखा है कि इस ईमेल पे भी आप अपनी जो स्कैन कॉपी है अपने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की वो आप भेज सकते हैं। साथ में जो है वो एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा, उसके साथ आप जो है इस ईमेल पे भी सेंड कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे उन्होंने हेल्पलाइन नंबर दे रखे हैं, आप इनसे कॉन्टैक्ट करके कोई भी जानकारी ले सकते हैं। बाकी जो नोटिफिकेशन में लिखा है वो मैंने आपको बता दिया है। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है BEML की ऑफिशियल वेबसाइट पर, आप जाके चेक कर सकते हैं, लिंक आपको इंपॉर्टेंट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। यही था आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप जो हैं वो चाहते हैं कि आपके साथ साथ दूसरे भी इस चीज़ का फ़ायदा उठाएं तो आप इस वीडियो को जो है वो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपके कुछ क्वेश्चन हैं आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। टेलीग्राम पे आप हैं तो हमें टेलीग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं हमारे चैनल को टेलीग्राम पे, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके साथ साथ आप हमें जो चाहें तो इंस्टाग्राम पे भी जो है वो डीएम कर सकते हैं। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए, और मिलेंगे ऐसी किसी नई जॉब अपडेट के साथ दोबारा से। तब तक आप अपना ख्याल रखिए।